नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इंडिया न्यूज में। मैं हूं आपके साथ कशिश पांडे। Priyanka Chahar Choudhary और Ankit Gupta को तो आप सभी जानते ही होंगे। जी हां, दोनों किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं। उडारियां सीरियल से हिट हुई ये जोड़ी आज भी चर्चा में है। इस जोड़ी उडारियां के बाद बिग बॉस सीजन 16 में देखा गया था। वहां इन दोनों की जोड़ी को फैंस के द्वारा खूब पसंद किया गया। दोनों की दोस्त बन घर में एंट्री लेने वाले इन सेलेब्स की डेटिंग की खबरें भी खूब सुर्खियों में रही। वहीं अब रिश्ते में होने की अफवाहों पर Priyanka Chahar Choudhary ने चुप्पी तोड़ते हुए एक बड़ा बयान दे दिया है। Priyanka Chahar ने हालिया इंटरव्यू में बताया है कि कैसे उन्होंने और Ankit Gupta ने इस तरह के करीबी बंधन को शेयर करना शुरू कर दिया है। हालांकि वहीं Priyanka ने और भी कुछ कहा है, ये रिश्ता बिल्कुल एक प्यारी सी दोस्ती कहलाता है दोस्तों। मैं ईमानदारी से बताऊं तो वह मेरा बहुत अच्छा दोस्त है। कुछ रिश्ते आपको पता नहीं होते। वहीं Ankit ने कभी नहीं सोचा होगा कि मेरी उससे इतनी अच्छी दोस्ती होगी। उन्होंने कहा कि मुझे वह हमेशा से पसंद था, मुझे उसे छेड़ना पसंद था, मुझे वह पहले से अच्छा दोस्त लगने लगा था, लेकिन वह लोगों से थोड़ी दूरी बनाकर रखता है। हालांकि उसे बाद में एहसास हुआ कि मैं अच्छी लड़की हूँ तो ये रिश्ता पूरा दोस्ती का है, उससे ज्यादा और कुछ नहीं। उन्होंने कहा कि प्यार दोस्ती निश्चित रूप से हो सकती है, वहीं शायद लोगों के लिए, लेकिन मैं कुछ नहीं कह सकती। मतलब वह एक दोस्त है और हम अभी भी कुछ नहीं सोच रहे हैं, क्योंकि वह अपने काम में व्यस्त है, मैं अपने काम में व्यस्त हूँ, इसलिए हम दोनों काम कर रहे हैं, हम दोनों खुश हैं और हम एक दूसरे से बात करते हैं और हम एक दूसरे को बताते हैं कि क्या रहा, कैसा रहा पूरा दिन। इसी बीच Ankit Gupta को डेट करने की अफवाहों पर एक्ट्रेस ने कहा, देखो अफवाहें तो चल रही हैं और उसे चलते रहने दो। दस लोग जो भी बात बोलेंगे उसको बो, वैसा बोलने दो, मुझे अफवाहों से कभी फर्क नहीं पड़ता। वहीं फिलहाल Priyanka Chahar Choudhary ने Ankit Gupta के साथ अपने relationship पर चुप्पी तोड़ते हुए साफ इनकार कहा है कि वो दोनों relationship में नहीं है, लेकिन जो उनके फैंस हैं उनको जो उनका रिश्ता है, उनका जो बॉन्ड है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और वो कहीं ना कहीं यही बोलते हैं कि दोनों relationship में हैं या फिर वो relationship में आ जाए। तो इसी तरह के एंटरटेनमेंट जगत की तमाम गॉसिप्स के लिए जुड़े रहिए इंडिया न्यूज़ के साथ।